जय हिंद दोस्तों, Study Ican में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारी मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल, एसआई, जेल प्रहरी या फिर आपकी ग्रुप डी, एनटीपीसी किसी भी एग्ज़ाम के लिए साइंस की जो क्लास है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो आप लोग एंड तक जरूर देखते रहें। आज है हमारी क्लास नंबर 15 जिसमें हम फिजिक्स को फोकस कर रहे हैं। यहाँ पे आपके भौतिकी विज्ञान से संबंधित यहाँ पर प्रश्न किए जाएंगे और एंड तक जरूर देखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्लास होने वाली है आप लोगों के परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 91 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। 90 क्वेश्चन मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं आपको। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो है 91, ये क्या कहता है, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, तृतीय नियम के कारण। तृतीय मतलब थर्ड नियम के कारण। तीसरे नियम होता क्या है, every action has equal and opposite reaction. ठीक है, पहला नियम, दूसरा नियम और तीसरा नियम, तीनों नियम आपको पता होना चाहिए। ठीक है, पहले नियम में जड़त्व का नियम जिसको हम इनर्शिया, मोशन ऑफ इनर्शिया कहते हैं, और दूसरे में आपको फोर्स का पता चलता है जिसमें हम मोमेंटम के बारे में बात करते हैं। ठीक है, मोमेंटम के बारे में बात करते हैं। तीसरे में रिएक्शन और एक्शन के बारे में बात करते हैं। ठीक है, every action has equal and opposite reaction. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 92, निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा 92 का ऑप्शन नंबर बी, आयतन। आयतन एक प्रकार की सदिश राशि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93, एमस्ट्रॉन्ग क्या मापता है? तो एमस्ट्रॉन्ग मापता है ऑप्शन नंबर ए, तरंग धैर्य। तरंग धैर्य मापता है एमस्ट्रॉन्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 94, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका डेवी। तो डेवी ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था। ये आगे बढ़ने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं ये बता देना चाहता हूँ दोस्तों। देखिए, एक परीक्षा एप्लीकेशन आप लोगों के लिए बहुत शानदार मौका लेकर आए आपके सिलेक्शन में हेल्प करने के लिए। देखिए यहाँ पर आपको मिलते हैं बहुत सारी टेस्ट सीरीज़, चाहे आप MP police कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हो, जेल प्रहरी की तैयारी कर रहे हो, पटवारी, ग्रुप 2, सब ग्रुप 4, लेबर इंस्पेक्टर, रेवेन्यू इंस्पेक्टर, किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, कांस्टेबल, जेल प्रहरी या फिर आप वर्ग 3 की तैयारी कर रहे हैं, सभी एग्जाम के लिए आपको यहाँ पर मिलेगी टेस्ट सीरीज़ और बहुत सारी टेस्ट सीरीज़ मिलेंगी। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर इस टेस्ट सीरीज का फ़ायदा क्या होता है। देखो दोस्तों, आप लोग सभी स्टूडेंट्स तैयारी करते हैं, लेकिन सिलेक्शन उनका होता है जो टेस्ट लगाते हैं, जो प्रैक्टिस करते हैं। क्यों? क्योंकि जब आप परीक्षा में बैठते हो तो आपको जो क्वेश्चन पेपर दिखता है, उसको आपको एक, उसको सॉल्व करने का एक आइडिया होना चाहिए कि कौन सा प्रश्न पहले सॉल्व करना है, किस प्रश्न को कितना समय देना है, कौन सा पार्ट पहले सॉल्व करना है, रीजनिंग करना है, मैथ्स करना है या क्या करना है, किसमें मुझे ज़्यादा समय लगता है। तो आप अपने आप को एनालाइज करते हो इस टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से। अगर आप Pariksha App की ये टेस्ट सीरीज़ ले लोगे तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों यहाँ से आप अपने आप को जज कर पाओगे कि आप किस, अ, सेशन में किस चीज़ में आप लोग वीक हैं, उसको पहले करना है या किसको बाद में करना है। ठीक है, कई बार एग्जाम में आप लोग किसी किसी क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा अटक जाते हैं, तो एग्जैक्टली जैसी आपकी परीक्षा में पेपर बनता है वैसा ही Pariksha App बनाता है पेपर। तो आज ही आप इसको Pariksha App को डाउनलोड कीजिए, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, और उसके बाद आप परचेज कर लीजिए। इनकी टेस्ट सीरीज बहुत ही सस्ती है, डेढ़ सौ रुपये के आसपास है। लेकिन ये जब आपको मिलेगी जब आप हमारा ये रेफरल कोड यूज़ करेंगे S I C A N forty, इस कोड का इस्तेमाल करना है आपको दोस्तों। इसके बाद ये जो है आपको चालीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा इसमें, और चालीस परसेंट के डिस्काउंट के बाद ये आपको पड़ेगा एक सौ अड़सठ रुपये की। ठीक है, बहुत सारी टेस्ट सीरीज़ हैं, बहुत बढ़िया मौका है आप लोगों को। हमारे चैनल Study Ican के द्वारा आपको ये एक फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जा रही है Pariksha App की, और पूरे मध्य प्रदेश के व्यापम के एम पी पी एस सी की जितनी भी तैयारी होती है सभी लोग Pariksha App को ही ट्रस्टेबल मानते हैं, सभी इसी से तैयारी करते हैं। आज के टाइम जितने लोग नौकरी कर रहे हैं उनसे आप लोग ज़रूर एक सजेशन लेंगे कि भाई Pariksha App कैसी है। मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा आज ही डाउनलोड करें, और एक सौ अड़सठ रुपये कोई बड़ी बात नहीं है भाई, इसको आप लें। और इसको लेते समय आपको ये बहुत महंगा पड़ेगा, लेकिन जब आप हमारा ये रेफरल कोड यूज़ करेंगे S I C N forty, तब आपको ये डेढ़ सौ रुपये के आसपास मिल जाएगी, मतलब कि एक सौ अड़सठ रुपये की। सीधा सीधा चालीस परसेंट का डिस्काउंट मिलता है इसमें आपको। समझ गए स्टूडेंट्स, S I C N forty का इस्तेमाल करना है। चलिए आगे हम क्वेश्चन की बात करें। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा नाइन्टी फाइव, ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, रामफोर्ड ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स, लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, इस परिघटना का कारण क्या है? तो इसका कारण होगा ऑप्शन नंबर सी आपका पृष्ठ तनाव, जिसको हम बोलते हैं सरफेस टेंशन इंग्लिश में। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन, निम्नलिखित में से किस द्रव्य का घनत्व सबसे कम है? तो देखिए यहाँ पर जो द्रव्य दिए हैं इन्हीं द्रव्यों में से बताना होता है आपको। तो यहाँ पर सबसे कम हो जाएगा घनत्व पेट्रोल का, ठीक है, इन बाकी जो तीन है इनके मुकाबले सबसे कम घनत्व जो है पेट्रोल का है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट, एक हॉर्स पावर कितने वोल्ट के बराबर होता है या कितने वाट के बराबर होता है? एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, सात सौ छियासी वाट। आपने कई बार सुना होगा कुछ लोग इसको एक कहावत की तरह ही इस्तेमाल करते हैं कि भाई सात सौ छियासी वाट का, सॉरी छियालीस, सात सौ छियालीस वाट का झटका लग गया, सात सौ छियासी नहीं है, सात सौ छियालीस है, forty six, seven hundred forty six.
तो यहाँ पर जो आंसर होने के बाद चलती क्वेश्चन नंबर 99, बर्नौली प्रमेय आधारित है। तो बर्नौली प्रिंसिपल किस पर आधारित है? तो चार ऑप्शन में से यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका, ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है बर्नौली प्रिंसिपल। 99 का आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 100, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होगा? देखिए अभी ये क्वेश्चन आपको इसमें आया हुआ है, आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में आया हुआ क्वेश्चन है। अभी जो आपका एग्जाम हुआ है 27 तारीख को, उसमें पेपर की सेकंड शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया हुआ है दोस्तों। ठीक है, इतना आपको मैंने बता दिया, जाके चेक कर लीजिए, जिसका एग्जाम होगा उसको पता होगा। बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका घट जाएगा। बर्फ पर दाब बढ़ जाएगा तो उसका गलनांक घट जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 101, किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य सॉरी किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम होता है। तो किसी भी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम होता है 98 डिग्री, 98 डिग्री होता है, 98 डिग्री याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 102, ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है। तो ऊष्मा का सबसे अच्छे चालक इनमें से कौन होता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए चांदी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से किसकी ऊष्मा धारित अधिक है? किसकी ऊष्मा धारित अधिक है? तो यहाँ पर जो 103 का आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जल। तो जल की ऊष्मा धारित सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 104, निम्नलिखित में से किसके द्वारा अधिक ज्वालक पैदा होता है? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा किसके द्वारा अधिक ज्वालक पैदा होता है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही रहेगा, भाप। भाप बिल्कुल करेक्ट है। इसी के साथ आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा दोस्तों, जितने भी नए स्टूडेंट हैं आज पहली बार क्लास को अटेंड कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएं, घंटी का निशान, ताकि जो भी वीडियो अपडेट करूंगा उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। इस वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर भी कीजिए। भाप इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 105, निम्नलिखित में से किसे सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है? तो निम्नलिखित में से किसमें सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का माप होता है? तो चार ऑप्शन आपको दिए गए, 105 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जल। जल में सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है। ठीक है दोस्तों, सॉरी ऑप्शन नंबर सी जल, जल याद रखना है। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं दोस्तों, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। डेली आपकी दो क्लासेस होती हैं साइंस की, और एक शाम को 5 बजे लाइव होती है और दिन में एक अपलोड होती है। तो अपलोड वाली भी आप देखिए और लाइव वाली भी देखिए, दोनों में अलग-अलग प्रश्न होते हैं। आज लेकिन आपकी 3 क्लास होने वाली है, तो तीनों क्लास को अटेंड कीजिए। तो चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।